Welcome everyone. आज हम बात करेंगे radiator के बारे में। Radiator बेसिकली एक heat exchanger है जिसका यूज़ वाटर कूल्ड इंजन में इंजन को ठंडा करने वाले पानी को ठंडा रखने के लिए किया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा radiator कैसे काम करता है, radiator के पार्ट्स जैसे radiator cap, radiator bottle, radiator cowl क्या और कैसे काम करते हैं, साथ ही साथ हम radiator में coolant का यूज़ क्यों करते हैं, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। एक बात मैं आपको बता दूं, engine cooling system के अकॉर्डिंग इंजन दो प्रकार के होते हैं, एक है वाटर कूल्ड और सेकंड है air cooled. Water cooled engine में वाटर की मदद से इंजन को ठंडा किया जाता है एवं एयर कूल्ड इंजन में फिन्स एवं ऑयल की मदद से इंजन को ठंडा किया जाता है। जो radiator है हमारा वो वाटर कूल्ड इंजन के केस में यूज़ किया जाता है। अब बात करते हैं किस तरह engine cooling system काम करता है एवं इसमें radiator का क्या रोल है। इससे पहले मैं आपको बता दूं इस सिस्टम में कौन-कौन से पार्ट्स यूज़ होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो यूनिट है हमारी, ये है हमारा इंटरनल कंबशन इंजन, जो कि फ्यूल की केमिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इसके बाद हम बात करते हैं THERMOSTAT VALVE की, जो कि एक टेम्परेचर ऑपरेटेड वॉल्व होता है, जो कि एक टेम्परेचर, जब वाटर का टेम्परेचर एक लिमिट तक क्रॉस करता है उस कंडीशन में ये ओपन होता है। उसके बाद बात करते हैं radiator कैप की। Radiator कैप की पोजीशन radiator में कुछ इस तरह होती है। ये जो है हमारा कंप्लीट radiator यूनिट है। ये जो है रेड कलर का हमारा जो पाइप है जो कि हॉट वाटर को इंजन से radiator तक पहुंचाता है। साथ ही साथ देख सकते हैं ये ब्लू कलर का पाइप है जो कि हमारा जो पानी ठंडा हो जाता है radiator से उसको इंजन से कनेक्ट करता है। उसके बाद बात करते हैं रिकवरी बॉटल की। रिकवरी बॉटल जो है जो है वो वाटर प्लस coolant के मिक्सचर को स्टोर करके रखती है और जब हमें radiator को ज़रूरत होती है, जब हमारे वाटर प्लस coolant के मिक्सचर की, तब ये ऑटोमेटिक या इससे जो हमारा coolant है वो सप्लाई होता है radiator को। यहाँ आप देख सकते हैं ये है हमारा radiator फैन जो कि पानी को ठंडा करने के लिए यूज़ किया जाता है और ये कंटिन्यू जो है वो हवा के द्वारा पानी को ठंडा करता है। यहाँ आप देख सकते हैं ये है हमारा अपर टैंक और यहाँ radiator के निचले भाग को हम बोलते हैं लोअर टैंक। ये जो है हमारा ड्रेन प्लग है। जब पानी इसको निकालना होता है, टोटली ड्रेन करना होता है radiator से, तब इसको हम इसकी मदद से निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि इंजन के अंदर जो है वो इंटरनल गैलरीज होती हैं। इंटरनल गैलरीज जो होती हैं उन्हीं की मदद से जो पानी है वो इंजन के सारे चारों तरफ, चारों हिस्से में फ्लोट करता है और वो हीट को कैरी कर लेता है।
अब हम बात करते हैं ओवरऑल working की बात करें तो इंजन की जो इंटरनल गैलरीज होती हैं उनमें वाटर घूमता है। यह वाटर लाइनर के कांटेक्ट में भी आता है। यह वाटर इंजन की हीट को कैरी करके इंजन को ठंडा करता है। जब इस वाटर का टेम्परेचर एक लिमिट से ज़्यादा हो जाता है, जनरली 72 टू 80 डिग्री सेंटीग्रेड, इस सिचुएशन में इंजन का THERMOSTAT VALVE ओपन हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो है हमारा THERMOSTAT VALVE है, ये ओपन हो जाता है और जो हॉट वाटर है, जो इंजन का हॉट वाटर है, वो radiator के अंदर प्रवेश कर जाता है। Radiator में यह हॉट वाटर फिन्स एवं एयर की मदद से ठंडा किया जाता है और पुनः इस वाटर को इंजन में भेज दिया जाता है। इस तरह यह प्रोसेस जो है ऑटोमेटिक चलती रहती है। कुछ इस तरह ये प्रोसेस यहाँ चलती रहती है। इसके बाद बात आती है कि coolant की। जो वाटर हम कूलिंग के लिए यूज़ करते हैं उसमें 50% coolant होता है और 50% वाटर होता है। अब बात करते हैं हम coolant हम क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि coolant जो होता है वो एक एंटी फ्रीजिंग एवं हाई बॉइलिंग पॉइंट एवं एंटी कोरोसिव होता है, जिसका मतलब है coolant जो है वह वाटर को radiator के अंदर जमने नहीं देता है, क्योंकि जब हमारा इंजन बहुत कम एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पर चलता है तब इस सिचुएशन में वाटर के जमने की संभावना होती है। साथ ही साथ हाई बॉइलिंग पॉइंट होता है इसका coolant का, तो जो हमारा ओवरऑल जो सिस्टम का वाटर होता है उसका भी बॉइलिंग टेम्परेचर ये बढ़ा देता है और एंटी कोरोसिव होने के कारण ये सिस्टम को किसी भी तरह जंग लगने से बचाता है। अब बात करते हैं radiator के पार्ट्स की। प्रेशर कैप, प्रेशर कैप जो होती है radiator के अंदर का प्रेशर मेंटेन करती है। प्रेशर कैप का प्रेशर प्रेशर कैप का प्रेशर कितना होना चाहिए यह cooling system पर निर्भर करता है। इस प्रेशर कैप में प्रेशर रिलीफ वॉल्व होता है। जब radiator के अंदर का प्रेशर कैप पर डिफाइंड प्रेशर से ज़्यादा हो जाता है तो यह वॉल्व खुल जाता है एवं radiator का प्रेशर पुनः एक्सेप्टेबल लिमिट में आ जाता है। इसमें क्या होता है कि जब अगर हमारा सिस्टम का ओवरऑल प्रेशर बढ़ता कैसे है, इसके लिए आपको मैं बता दूँ कि जब हमारा जो हॉट वाटर है जब वो एक लिमिट के ज़्यादा एवोपरेट हो जाए, मतलब गर्म हो जाता है, तो उस कंडीशन में वो एवोपरेट होने के साथ गैस जनरेट करता है, गैसेस जनरेट करता है। तो इस गैसेस के कारण हमारा सिस्टम जो है radiator का जो प्रेशर है वो हाई हो जाता है। उस सिचुएशन में क्या होता है, ये radiator का प्रेशर रिलीफ वॉल्व ओपन हो जाएगा और वो प्रेशर को रिलीज़ कर देगा और हमारा जो सिस्टम का प्रेशर है वो एक्सेप्टेबल लिमिट में आ जाता है। ये बात हुई जब हमारा radiator प्रेशर ज़्यादा हो जाता है। कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आती है जब radiator के अंदर वाटर का लेवल जो है एवापोरेट होने के कारण कम हो जाता है। एवापोरेट का मतलब है कि वाष्पीकरण, मतलब जब हमारा टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पानी का temperature boiling point boiling point से ज़्यादा पहुंच जाएगा, उस कंडीशन में हमारा जो पानी है वो एवापोरेट होने के कारण पानी की अंदर radiator के अंदर पानी की कमी हो जाएगी। इस सिचुएशन में radiator का प्रेशर भी कम हो जाता है। इसको पूरा करने के लिए रिकवरी बॉटल में उपस्थित वाटर होज से होता हुआ ऑटोमेटिक radiator में प्रवेश कर जाता है। जैसा कि आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे ये रिकवरी बॉटल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो होज है, होज जो है डायरेक्टली कनेक्टेड है हमारे radiator के अंदर से। जब इसका प्रेशर कम होगा तो इसके अंदर से ऑटोमेटिकली जो वाटर प्लस coolant का मिक्सचर जो है वो अंदर प्रवेश कर जाएगा। अब बात करते हैं radiator का पुनः प्रेशर जो है वो पुनः अपने डिज़ायरेबल working कंडीशन में आ जाता है जब हम इस तरह से ये जो वाटर और coolant का मिक्सचर radiator में एंटर होता है। अब बात करते हैं radiator के अंदर के कंस्ट्रक्शन के बारे में। Radiator के अंदर बेसिकली क्या होता है, ट्यूब्स होती हैं। ये जो ट्यूब्स होती हैं वो एल्यूमिनियम या कॉपर की होती हैं, क्योंकि जो एल्यूमिनियम और कॉपर होता है वो हीट का बहुत अच्छा कंडक्टर होता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, इसका जो क्रॉस सेक्शन है वो हमने यहाँ दिखाया गया है। यहाँ देख सकते हैं आप, ये जो वर्टिकल लाइंस है वो वो ट्यूब्स हैं, और यहाँ आप देख सकते हैं जो लाइंस यहाँ हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो है हमारी फिन्स। तो फिन्स का यूज़ इसलिए किया जाता है ताकि हम अपने ट्यूब्स के सरफेस एरिया को बढ़ा सकें। जब क्योंकि जो हमारी radiator फैन से जब हवा इन ट्यूब से टकराती है तो फिन्स के कारण उसका सरफेस एरिया बढ़ जाता है और कन्वेक्शन जो है वो हीट का कन्वेक्शन जो है वो भी बढ़ जाता है, जिससे हमारा पानी जो है वो ठंडा हो जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं लोअर टैंक और अपर टैंक के बारे में। जो हमारा हॉट वाटर है वो डायरेक्टली अपर टैंक में आता है और अपर टैंक से डिस्ट्रीब्यूट होता हुआ वो ट्यूब से डिफरेंट डिफरेंट ट्यूब से नीचे डाउन स्ट्रीम जाता है। डाउन स्ट्रीम जब जाता है जब पानी तो वो लोअर टैंक में स्टोर होता है। लोअर टैंक की मदद से ही फिर लोअर टैंक में होज की मदद से यह जो है इंजन के अंदर पुनः प्रवेश करता है। तो इस तरह जो है वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। तो होप ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और नॉलेजेबल लगा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you.